मानिया जग्जी मानिया जग्जी एस सदन ने बहुत सारे इत्यासी क्षण देखे इस सदन के समय समय पर के सभासदों के नीने के द्वारा देश के इत्यास में बहुत नए नए अध्याई कई बार जुड़े हैं मैं आज बड़े गर्व के साथ कहना चाहता हूँ कि आज दोनों ये प्रस्ताव और ये बिल भारत के इत्यास में स्वर्नीम पक्षरों के साथ अंसीच है ये महान सदन जो अपनी प्रतिवध्यता भारत की एक्ता अखन नित्ता और सार्व भमोत्तों के लिए कई बार व्यक्त कर चुका है वो महान सदन ये महान सदन अज फीर एक बार एक ऐसे प्रस्ताव और बिल पर विचार करने जा रहा है वो आने वाली सदियों तक जम्मू और कस्मीर को भारत के साथ जोड़ करें वाला पूरी चर्चा का तो मैं बात में जवाब दूगा काफी सारे सदस्यों के मन में ये चीजे पड़ी हैं कि ये जो प्रस्ताव संकल्प और बिल मैं लेकर आया हूँ उसकी कानूनी वहिद्धता क्या है सम्वेदानिक पोजिशन क्या है तो मैं सबसे पहले सभी सभासद इस पर पूरी जानकारी के साथ चर्चा में हिस्सा ले सके इसलिए इसकी कानूनी और सम्वेदानिक स्थिती को सपष्ट करना चाहता हूँ सभापती माने अजग जी राश्ट्रपती महोदय ने कल एक कॉंसिट्यूशन ओर टुथाउजन नैंटिन साइन किया है इसके तहर 370 1D अनुचे 370 के 1D का उप्योग करते हुए एक सम्वेदानिक ओडर उन्होंने पास की है जिसमें भारत के सम्वेदान के सारे के सारे अनुबंद जम्मो और कस्मीर के सम्वेदान को लागू होंगे और इसका मसलब है कि पैसी से चलिए और 367 और 371D को एक साथ में पढ़ते हुए जो अधिकार प्राप्त होता है वो अधिकार के तहट राष्टपती महोदर ने एक जहां जहां भारत के सम्वेदान में कॉंसिट्यंट एसेमली और जम्मो और कास्मीर लिखा गया है वहां पर इसको जम्मो और कास्मीर लेजिसलेटिव एसेमली पढ़ा जाए इस प्रकार का भी इस कॉंसिपिशन ओडर के अंदर उलेग दिया है और एक रेजोलिशन है जो मैंने अभी पढ़ा जिसके त्यहत दारा तिंसो सत्तर तीन का उप्योग करते हुए कस्मीर के अंदर कि कस्मीर के बारे में जो 370 का उप्योग हो रहा है इसको सीख करने का एक प्रस्ताव राज़ अगर सदन इसको अनुमती देता है तो राष्टपती महोदय कल या परसो उनकी अनुकुलता से इसको साइन करके गैजेट में प्रसिद्ध करेंगे और तीसरा बाइफर्गेजन एक्ट लिख कर मैं आये हूं इस पर मैं बाद में बताऊंगा तो सबाबती महोदय के एक सवाल कल भी अपर हाउस में उठा था आज भी काफी सारे सदस्यों के मन में यह बात है कि भई यह अधिकार कहां से प्राप्त होता है मैं सारे सदन के उपयोग के लिए आर्टिकल 370 जो है आर्टिकल 370 की जारा तीन को पढ़ना चाहता हूं और सभी सदस्यों इसको ध्यान से सुनिया नौट विच्टेंडिंग अनिधिंग इन फोर्गोंग प्रोविजिंस अब इस अर्टिकल अधिकल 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 को अधिकार एक नौटिफिकल निकाल कर धारा तीन सब्सक्राइब पढ़ता हूं पर बैठ अरे बैसोजो अरे पूरा सुनिये भाई पहले सुनिये बैठिये आप जो पुछे के सब चीज का जवाब दूंगा बालु साब मन में सोचते इस तरह से दुनिया नहीं चलती है समीधान के इसाब से चलती है आप मुझे पहले सुनिये इसका मतलब यह होता है इसका मतलब यह होता है कि धारा 373 का उप्योग करकर राष्ट्रपती महोदय से 370 को सीज कर सकते हैं संपूर्णत तरीके से सीज कर सकते हैं यह इनका अधिकार है मगर उसमें राइडर डाला हुआ है प्रोवाइड देट रेक्यमेंडेशन ओप दे कॉंस्टिट्योंट असेमली अप दे स्टेट रिफर तो इन क्लोज तू तो राष्ट्रपती महोदय तब ही यह नौटिफिक्शन निकाल सकते हैं जब जम्मू और कस्मिर की कॉंस्टिट्योंट असेमली का अनुसंशा हो तो राश्टरपती महोदय के जो अधिकार है उस पर जम्मु एन कस्मिर की कॉंसिट्यंट एसम्ली की अनुसंचा को बाद ही करने का एक राइडर सम्विदानने लगा है अब मैं आता हूँ मनेवर कॉंसिट्यंट एसम्ली पर मैंने जो पहले उनलोग किया Constitution Order 2019 निकाला है इसमें राश्टरपती महोदय ने 371D इसका अधिकार का उप्योग करकर कॉंसिट्यंट एसम्ली मिल्क लेजिसलेटिव एसम्ली जम्मु और कास्मिर ये सब्द प्रयोग किया है तो अब ये अधिकार आता है जम्मु और कास्मिर लेजिसलेटिव एसम्ली के अंदर कि वो राश्टरपती महोदय को अनुशन सा करे कि आप ये अधिकार का उप्योग कर सकते हो अब काफी सारे सबास्दे होंगे एक हैंगे कि इसा नहीं कर सकते हो मैं इतियास उनको बताना चाहता हूँ इस प्रोविजन का उप्योग कॉंग्रेस ने इसी रास्ते से दो बार किया है पहली बार 1952 में दूसरी बार 1965 में 1952 में 371D का उप्योग करते हुए उन्होंने महराजा की जगे सद्रे रियासत किया महराजा का नाम निकालकर सद्रे रियासत किया और 1965 में सद्रे रियासत की जगे गवर्नर किया मेरा इतना ही कहना है कि जब कॉंग्रेस पार्टी इतना जो हो अल्ला कर रही है उनके साचन में दो बार राष्टपती महोदय ने अपने अथिकार का उप्योग कॉंग्रेट के साचन में कैबिनेट की अनुसंसा से ही किया है